नमस्कार आप देख रहे हैं सबसे तेज न्यूज और उत्तर प्रदेश के माउ जनपद में शब बरात पर अकीदत मंदों ने कब्रिस्तानों पर जाकर अपने पुरोजों की कब्रों पर पाते हैं पड़ा इस दोरान नवजवानों ने मीठे के साथ प्यासे को पानी पिलाया शर्बत और पानी इस दोरान उन्होंने पिलाया बताते हैं कि रमजान माह से पूर इसलाम धर्म में पूर शाबान माह की बड़ी आहमुयत है इस माह में नभी अकरम अलेहिवसलम ने बड़ी कसरत के साथ रोजा रखा और रातों को जाग जाग कर अल्ला की इबादत की शाबान की चौदवी तारीक को शविबारात का पर पूरी दुनिया में इसलाम को मानने वाले लोग बड़े जो शुकरोस के साथ मनाते हैं इसी करम में पूरी दुनिया के मुसलमान आज फजर की नवाज के बाद से ही अल्ला की अबादत और कुरान की तिलावत में जुट गए पूरे दिन अल्ला की अबादत करते रहे और कुरान की तिलावत करने करते रहे जैसे ही मगरीब की नमाज हुई उसके बाद अकीदत मंदों ने कबरिस्तान पर जाकर अपने पूरुजों की कबरों पर फातिहा पढ़ा तस्वीरों में देख सकते हैं किस प्रकार से रहें अब व्यदिन ñोगरिस्तान में फातिहा पढ़ रहे और आपको पता दे पूरी दुन्या में मुसल्मान सभी बरात के दिन से लेकर पूरी रात तक अल्ला की इबादत करते हैं कुरान पाक की तिलावत में मश्गूल रहते हैं और दूसरे दिन एक रोजा भी रखते हैं क्योंकि अल्लापाक ने कुरान पाक में शाबानों शाबान माह की बड़ी अहमियत बखान की है देखें सत्यते न्यूज मौव ब्यूरो की रिपोर्ट क्योंकि रखते हैं झाल झाल अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेर करें, साथ ही हमारे यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, लेटेस्ट वीडियो अपडेट के लिए घंटी बटन दबाएं